हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल swad expert में और मैं हूँ अदिति। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की मज़ेदार सी रेसिपी को।
तो दोस्तों, अगर रोज़ रोज़ रोटी, पराठा, पकौड़ी, कचौड़ी, समोसा, पोहा खा खा करके अगर बोर हो गए हैं ना नाश्ते में, तो आप इस नाश्ते को ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही आसान है बनाना और टेस्ट टेस्ट तो इसका इतना औसम है कि बस हफ्ते में दो से तीन बार यही बना करके खाना पसंद करेंगे। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, यहाँ पर गैस पे मैंने एक रख दी है कढ़ाई और कढ़ाई में डाल दिया है थोड़ा सा तेल और तेल जैसे ही गर्म हो गया, इसमें मैंने डाला है राई, जो ब्लैक सरसों होती है ना, उसको डाला है। और राई को अच्छे से तड़कने दें, चटकने दें। जब राई आपकी अच्छे से चटक जाए ना, तो इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा जीरा, यानी आधा चम्मच के लगभग मैंने इसमें डाला है जीरा। और जीरा राई जब हमारे अच्छे से तड़क जाए ना, तो देखिए यहाँ पर ये है हरी मिर्चें, जो कुछ लाल भी हो गई थी, तो मैंने तीन हरी मिर्चें ली, मतलब लाल और हरी मिला करके ताज़ी ताज़ी मिर्चें हैं ये। तो कलर देखिए कितना बढ़िया लग रहा है इनका, हरा और लाल। तो मिर्चों को भी थोड़ा यहाँ पर हम तड़का लेंगे। और ये मेरे पेड़ का ताज़ा ताज़ा सा करी पत्ता, तो करी पत्ते का जो फ्लेवर है ना, जो स्वाद है, बहुत बढ़िया आता है। और इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच भर के सफ़ेद तिल। और तिल तो आप जानती हैं कितने ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं, कितने प्रोटीन से भरे हुए होते हैं, हाई रिच प्रोटीन होते हैं। तो आप यहाँ पर ब्लैक जो तिल होते हैं ना, उनका भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास हैं तो। और यहाँ पे डाला मैंने थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, यानी कि जो मिर्ची होती है ना लाल वाली, उनको कूट करके। और यहाँ पर देखिए सर, जो बरसात का मौसम होता है ना, उसके टाइम पे मैं छोटे-छोटे पाउच आते हैं चिली फ्लेक्स के, वही यूज़ करती हूँ, ये सीमते नहीं हैं। और साथ में डाल देंगे थोड़ा सा ओरिगेनो। ओरिगेनो डालते ही मसाले में इतना बढ़िया मतलब फ्लेवर, खुशबू, मज़ा आ जाता है किसी भी नाश्ते में। डाल करके देखिए पूरी रसोई महकने लगेगी और बहुत स्वाद बढ़ जाता है इन सब चीज़ों से। तो अब करना क्या है, इसमें मैं डाल दूँगी एक कटोरी पानी। तो एक बाउल मैंने पानी डाल दिया और अब हम पानी में उबाल आने का इंतज़ार करेंगे। एक अच्छा सा बॉईल आ जाए, फिर आगे का प्रोसेस करेंगे। तो आप देख रहे हैं कि पानी में अच्छे से एक उबाल आ गया है। तो जिस बाउल से हमने पानी लिया था ना, उसी बाउल से एक कटोरी भर के गेहूं का आटा यूज़ कर रही हूँ दोस्तों। यहाँ मैदा नहीं, क्योंकि आज हम अपने नाश्ते को ना बहुत हेल्दी बना रहे हैं और सबको बहुत पसंद आएगा। देखिए बातें करते करते ना आप लोगों से नमक डालना भूल गई, तो याद आया कि नमक तो मैंने डाला नहीं। अब इसमें मैंने एक चम्मच नमक डाल दिया है।
और अब आटे को ना हम इसी पानी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसी से हमें अपना एक बढ़िया सा डो तैयार करना है। तो अच्छे से मिक्स करते हुए देखिए सारा पानी अब्जॉर्ब कर लिया आटे ने और ये एक बढ़िया सा हमें डो मिल गया है। तो चलिए इसकी मिक्सिंग हो गई बढ़िया से। अब आपको करना क्या है, इसको ना हम अच्छे से ठंडा होने देंगे। जब तक ये ठंडा हो रहा है तो यहाँ पर हमने लिए हैं दो आलू, उबले हुए आलू हैं ये बॉयल्ड पोटैटो। और अब इसको ना हम ग्रेटर से, जो ये साइड एक तो बड़ी साइड होती है और एक मीडियम साइज़ होती है, तो मीडियम साइज़ की तरफ से हम आलू को कद्दूकस कर लेंगे। आलू डालने से इसका जो टेस्ट है ना, जो कुरकुरापन है, क्रिस्पीनेस है, मज़े का बनता है नाश्ता दोस्तों। और हाँ, अगर जैसे सर्दियों का मौसम होता है ना, ताज़ी ताज़ी मटर होती है मार्केट में, तो आप यहाँ पर बॉयल जो मटर होती है उसका भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी टेस्ट बहुत ही औसम आता है। तो देखिए इस तरीके का बिल्कुल मतलब हमें कद्दूकस करके ही लेना है इस नाश्ते में। आप सोचें कि उसे तोड़ करके डाल दें तो बड़े-बड़े टुकड़े आएंगे और नाश्ता अच्छा नहीं बनेगा। तो दोनों आलू को मैंने यहाँ पर कद्दूकस कर लिया। और जो हमारा आटे वाला ये था ना, ये भी देखिए बिल्कुल ठंडा हो गया है। मैं इसे आराम से हाथ से टच कर पा रही हूँ, बस हल्का सा गुनगुना हो चलेगा। अब इसमें जो हमारे आलू थे ना, ये जो इसे हमने कद्दूकस करा था, इनको डाल देंगे। आलू डालने के बाद आपको आटा और आलू दोनों को अच्छे से मसल मसल के मसल मसल के भैया इनको एकदम चिकना कर देना है, ताकि एक बढ़िया सा आपका स्मूथ सा ना डो तैयार हो जाए। कद्दूकस करने से देखिए कितनी आसानी से सब चीज़ें आपस में कंबाइन हो जाती हैं, जुड़ जाती हैं। इसलिए हमने इसे कद्दूकस करके डाला था ताकि जो आटा है हमें एक बहुत बढ़िया सा मिल जाए, स्मूथ सा। अब देखें यहाँ पर मैंने बिल्कुल सारी चीज़ों को अच्छे से कंबाइन कर लिया। और अब आप देख रहे होंगे कि आटे का टेक्सचर देखिए आप, कितना बढ़िया आटा गूँथ करके तैयार हो गया। ना तो ये बहुत ज़्यादा टाइट है, ना एकदम सॉफ्ट है, एकदम परफेक्ट आटा हमारा गूँथ के तैयार हो गया है। तो चलिए अब तैयारी करेंगे हमारे आगे की प्रोसेस की नाश्ता बनाने के लिए। तो चाहे तो आप थोड़ा सा हाथ में इस तरीके से घी लगा सकते हैं, तेल लगा सकते हैं और थोड़ा सा इसको और चिकना कर लें बस। अब आपको लेना है छोटा सा पोर्शन, मतलब थोड़ा थोड़ा सा लेना है, जितना नींबू होता है उतना या उससे थोड़ा सा ज़्यादा सा, है ना। और फिर आपको इसे हाथ में अच्छे से घुमा लेना है और देखिए हथेली में रख करके इसको शेप देनी है कैसी, just like donut, just like medu vada, है ना, राइट। बल्कि बिल्कुल सॉरी, इसी तरीके से आपको इसे घुमा लेना है और उंगली अंगूठे की हेल्प से बीच में एक होल कर देना है। आप चाहें तो पेंसिल या पेन से भी कर सकते हैं। तो देखिए कितना बढ़िया सा इसको एक शेप मिल गया है।
चलिए दूसरा बनाते हैं फटाफट से। तो ले लेंगे इतना पोर्शन और हाथों में अच्छे से इसे रोल कर लेंगे और फिर इसको थोड़ा सा फ्लैट कर लीजिए इस तरीके से और इसे थोड़ी सी बढ़िया सी शेप दे करके अंगूठे से या उंगली की हेल्प से आप इसके बीच में एक गड्ढा सा बना लें। तो ये नाश्ता ना बच्चों को तो बहुत ही भाता है, बहुत अच्छा लगता है और बनाना भी आपने देखा कितना आसान है इसको बनाना। तो इसी तरीके से चलिए सारे बना लेती हूँ मैं, तैयार कर लेती हूँ। और देखिए इनका कलर देखिए कितना अच्छा लग रहा है, रेड ग्रीन येलो येलो सा। और ये हमने सारे बना करके तैयार कर लिए हैं। चलते हैं गैस की तरफ और यहाँ गैस पर मैंने रख दिया है एक पैन और इसमें डाल दिया है तेल गर्म होने के लिए। तो जब तेल आपका अच्छे से गर्म होना, धुएँ निकलने लगे, तभी आपको इसमें डालना है। ठंडे तेल में आपको ये बिल्कुल भी नहीं डालना है। अच्छा बढ़िया आपका तेल गर्म होना चाहिए, तभी आप इसमें अपने ये तैयार हुए करे हुए नाश्ते को आप डालें। और एक बार में जितने आ सकते हैं ना दोस्तों उतने ही डालें, बहुत ज़्यादा ना डालें क्योंकि इनको सीखने के लिए भी तो अच्छी जगह चाहिए ना। और अभी आपको इन्हें बिल्कुल भी टच नहीं करना है। जब इनमें ना नीचे से हल्का सा बढ़िया सा गोल्डन कलर आ जाए तभी आप इनको टच करें। तो देखिए थोड़े से फूल गए हैं और नीचे से कलर भी इनका चेंज हो गया है। देखिए मैं पलटा रही हूँ तो आपको दिख रहा होगा कि इनमें एक बढ़िया सा गोल्डन कलर आ गया है। जब इस तरीके का कलर आए ना तभी आप इन्हें उलट-पुलट करें। तो खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है मसालों की और इनके तलने की। तो चलिए हमने इन सबको पलटा दिया है और थोड़ी देर से थोड़ी देर तक हम इन्हें नीचे से भी अच्छे से फ्राई होने देते हैं। तो नीचे से भी बढ़िया से देख रहे हैं, देख रहे हैं आप कितने बढ़िया से नीचे से भी ये गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। इनका कलर कितना अच्छा आया है। और ठंडे तेल में आप बिल्कुल भी ना डालें, वरना ये कैसे हो जाएंगे ऑयली ऑयली से, बहुत ज़्यादा तेल पी लेंगे और नाश्ता बेकार लगेगा। ध्यान देने वाली बात यही है कि जब आप इन्हें तलें तो बहुत अच्छे से तेल गर्म होना चाहिए ताकि ये जो हम बना रहे हैं नाश्ता ये क्रिस्पी बने, एकदम बढ़िया सा कुरकुरा सा बने, बाहर से क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट। तो देखें आप हमारे जो हमारे जो नाश्ता है बन करके बिल्कुल रेडी हो गया। और कलर देखिए इनका कितना बढ़िया है और कितना हेल्दी है, क्योंकि हमने इसे गेहूं के आटे से बनाया है। इसमें हमने करी पत्ता डाला है, उसका बहुत बढ़िया फ्लेवर आ रहा है और इसमें हमने डाला है तेल। तो सारी चीज़ें आप देख रहे हैं कितनी बढ़िया है इसके अंदर और कितना हेल्दी ये नाश्ता है। और जब इसे आप एकदम गर्म तेल में तलेंगे ना तो ये बिल्कुल भी ऑयली नहीं होंगे और आप देख रहे हैं तेल बिल्कुल भी इन्होंने अब्जॉर्ब नहीं करा है। बहुत ही बढ़िया हमारा नाश्ता बन करके तैयार हो गया है दोस्तों। और I hope आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है ना तो फटाफट से आप वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट करें, शेयर करें और जो पास में बेल आइकन है उसे भी आप हिट कर दें ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो देखिए आप कितना बढ़िया लग रहा है हमारा नाश्ता। तो मैंने इसे सर्व किया है हरी चटनी के साथ और टोमेटो केचप के साथ। लग रहा है ना बहुत बढ़िया सा। आप भी बनाइएगा और मुझे फीडबैक देना बिल्कुल ना भूलिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों आपका swad expert में आने के लिए।